हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर विकास, चाइल्ड स्पेशलिस्ट। आज हम आपसे बात करेंगे EEG के बारे में। EEG यानी कि इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी, ये ब्रेन की electrical activity को रिकॉर्ड करने का एक सिस्टम होता है, जिसके अंदर एक स्टैंडर्डाइज प्रोटोकॉल के तहत डिफरेंट ब्रेन के पार्ट के ऊपर इलेक्ट्रोड फिक्स किए जाते हैं, जो कि एक वायर के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, जो कि एक बॉक्स होता है जिसको हम एम्पलीफाई बॉक्स बोलते हैं, जो कि ब्रेन की activity को रिकॉर्ड करता है और ये सारी की सारी activity कंप्यूटर के अंदर स्टोर हो जाती है। कोई भी डॉक्टर जो इसके EEG के लिए एक्सपर्टीज होते हैं, जिनको हम बोलते हैं न्यूरोलॉजिस्ट, वो इस तरह की activity को रीड आउट करते हैं। उससे पता लगता है कि आपके बच्चे के अंदर ब्रेन के अंदर electrical activity किस तरह की एबनॉर्मलिटी है क्या नहीं है। बच्चे के अंदर electrical activity एबनॉर्मलिटी से हमारा मतलब ये होता है कि जिसको हम बोलते हैं सीजर, एपिलेप्सी की पॉसिबिलिटी, उसको रिकॉर्ड किया जाता है। जब भी किसी बच्चे को सीजर या एपिलेप्सी होती है तो इस रिकॉर्डिंग के द्वारा ब्रेन के अंदर जो पर्टिकुलर टाइप के पैटर्न होते हैं, जो कि सीवर सीजर के पेशेंट के अंदर होते हैं, उसको रिकॉर्ड करके डॉक्टर आपको ये बता सकता है कि आपके बच्चे को एपिलेप्सी है या नहीं है। दूसरी चीज़, जब भी कभी बच्चों को EEG के लेके जाना होता है, जो कि टोडलर बच्चे होते हैं, उनके अंदर EEG करने का प्रोसीजर जो होता है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। इसलिए डॉक्टर यूजली आपको सिडेटिव मेडिसिन की प्रिस्क्रिप्शन देते हैं, जो कि प्रोसीजर के समय आपको उससे पहले आपको EEG के करने से पहले आपको ये मेडिसिन ऑरली दी जाती है। दो तरह की मेडिसिन मार्केट में अवेलेबल है, एक मेलाटोनिन का सिरप आता है, एक पेडिक्लोनिन का सिरप आता है। ये अवेलेबिलिटी या डॉक्टर की जो इसके ऊपर डिसाइड होता है। दोनों ही प्रोडक्ट सेफ है और बच्चों के अंदर काफ़ी टाइम से यूज हो रहे हैं और किसी भी तरह के लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट इन दोनों प्रोडक्ट के नहीं होते हैं। अगर बच्चा ये मेडिसिन देने के 45 मिनट के बाद नहीं सोता है तो जो डोज बच्चे को फर्स्ट टाइम दी होती है उसकी हाफ डोज को वापस रिपीट किया जाता है ताकि बच्चा सो सके। EEG करने से पहले सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये होती है कि आप जब EEG की अपॉइंटमेंट लेते हैं तो अपने अपने डॉक्टर से पूछते हैं कि उसको स्लीप डिप्राइवेशन करना है क्या नहीं है। स्लीप डिप्राइवेशन से मतलब ये होता है कि आइडली जो बच्चा जितने टाइम के लिए सोता है उससे एटलीस्ट चार घंटे कम बच्चा सोए, यानी कि आपको रात को जिस समय बच्चा सोता है उससे थोड़ा लेट उसको सुलाइए और अर्ली मॉर्निंग उसको उठा दीजिए। इससे होएगा क्या, ब्रेन में जो स्ट्रेस होता है उससे एपिलेप्सी activity को कैप्चर करने की पॉसिबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है। जब भी आप इस तरह के प्रोसीजर के जाते हैं तो होता ही है कि आप डायरेक्टली डॉक्टर के पास चले जाते हैं तो उससे स्लीप डिप्राइवेशन जैसे इंपॉर्टेंट स्टेप को आप मिस कर देते हैं और ब्रेन के अंदर एपिलेप्सी activity को कैप्चर कर पाना इतना आसान नहीं होता है। अगर आप स्लीप डिप्राइवेशन के द्वारा EEG कराएंगे तो activity को कैप्चर करने की पॉसिबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है। तीसरी चीज़, EEG काफ़ी safe procedure होता है। इसके अंदर जो इलेक्ट्रोड प्लेस किए जाते हैं वो ब्रेन की electrical activity को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो बिल्कुल ही safe procedure होता है, इसलिए आपको किसी भी तरह को घबराने की बात नहीं होती है। फोर्थ चीज़, जब प्रोसीजर होता है इसके अंदर थर्टी मिनट के अंदर रिकमेंडेशन ये रहती है एटलीस्ट थर्टी मिनट के अंदर स्लीप EEG की रिकॉर्डिंग हो। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि जो बच्चे पाँच साल से छोटे होते हैं और जो कोऑपरेटिव नहीं होते उनके अंदर सिडेटिव मेडिसिन देनी पड़ती है, जो कि बिल्कुल सेफ होती है, ताकि थर्टी मिनट की EEG record हो। थर्टी मिनट की EEG की स्लीप रिकॉर्डिंग के बाद हम चाहते हैं कि कुछ मिनट के अंदर बच्चे के अवेक EEG भी रिकॉर्डिंग हो। हाइपरवेंटिलेशन एंड फोटिक स्टिमुलेशन दो प्रोसीजर होते हैं ताकि हम पता कर पाए कि किसी पर्टिकुलर टाइप के एपिलेप्सी में ये प्रोसीजर के द्वारा हम सीजर की activity को काफ़ी अच्छी तरह से डिटेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि एब्सेंट सीजर, जिसके अंदर बच्चे अचानक से कोई एक्टिविटी करते करते रुक से जाते हैं या बच्चों के स्कूल परफॉर्म डिटेक्ट होती है, वो हाइपर वेंटिलेशन में काफ़ी अच्छी तरह से एलेबरेट हो जाती है। इसके अंदर EEG के अंदर पर्टिकुलर पैटर्न होते हैं, अगर वो उस समय हाइपर वेंटिलेशन की तरह डिटेक्ट हो जाते हैं तो डॉक्टर के लिए डायग्नोस बनाना काफ़ी ईजी होता है। तो इन सभी चीज़ों को बताने के हमें आपको ये वजह है ताकि ये प्रोसीजर बहुत क्रिटिकल होता है पेरेंट्स के लिए कि इसका क्या आउटकम होगा, प्रोसीजर प्रॉपर ढंग से हो और इस प्रोसीजर को करने से पहले क्या प्रिकॉशन होती है वो आपने ध्यान रखना है। सबसे पहले आपने स्लीप डिप्राइवेशन का ध्यान रखना है। सेकंड थिंग, जिस दिन आप प्रोसीजर करने जा रहे हो उससे एटलीस्ट एट घंटे एट आवर बिफोर आपने बच्चों को किसी भी तरीके को स्टिमुलेंट मेडिकेशन या कैफीन का प्रोडक्ट नहीं देने हैं। थर्ड थिंग, प्रोसीजर करने से पहले बच्चे का प्रॉपरली हैंड वॉश करवाना है। फिफ्थ थिंग, आपने उससे पहले अगर बच्चों को किसी भी तरह की सीडेटिव मेडिसिन डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं तो उसको यूज़ करना है। सिक्स थिंग, आपने ये ध्यान रखना है कि प्रोसीजर एटलीस्ट थर्टी मिनट की स्लीप EEG रिकॉर्डिंग हो। एंड फिफ्थ थिंग, अगर उसके अंदर बच्चों को हाइपर वेंटिलेशन फोटो स्टिमुलेशन बच्चा कोऑपरेट करता है तो डेफिनेटली कराना चाहिए। इसके जो पर्टिकुलर टाइप के इंटरप्रिटेशन होते हैं वो न्यूरोलॉजिस्ट के द्वारा किए जाते हैं, जिसके द्वारा पता लगता है कि बच्चे को एपिलेप्सी या मिर्गी के दौरे की संभावना है क्या नहीं है। सारे प्रोसीजर करने के बाद भी 30 टू 40 परसेंट केसेस के अंदर देखा गया है कि आपकी बच्चे की EEG दिक्कत होने के बावजूद भी नॉर्मल हो सकती है, जो कि काफ़ी सामान्य चीज़ है। तो एक बार प्रोसीजर से ये ज़रूरी नहीं है कि आपके बच्चे की जो प्रॉब्लम हो डिटेक्ट हो पाए, हो सकता है कि आपको रिपीट प्रोसीजर की जरूरत भी पड़ सकती है। इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। Thank you.